दोस्तों, इस बार का बिग बॉस का सीजन देखने में बिल्कुल मजा नहीं आ रहा था, लेकिन पिछले दो दिन से घर में कुछ अच्छी बातें हो रही है, वही घर के बाहर भी कंट्रोवर्सी हो रही है। दोस्तों, कल का एपिसोड देख के बहुत मजा आया, क्योंकि उसके पहले एपिसोड में हमने देखा था कि सिद्धार्थ शुक्ला और रश्मि देसाई का बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था। उधर शेफाली और पारस का इस बात को लेकर झगड़ा चल रहा है, क्योंकि पारस को ऐसा लग रहा है कि शेफाली शहनाज को गुमराह कर रही है और उसके कान भर रही है, इसलिए शहनाज उसके साथ इस तरह से बर्ताव कर रही है। लेकिन दोस्तों, सच बात तो यह है कि शहनाज थोड़ी इनसिक्योर है और उसको ऐसा लगता है कि यार पारस अगर मेरा दोस्त है तो वो मेरे साथ ही रहे, वो किसी और के साथ बात भी ना करे, वो किसी और के साथ बैठे भी ना, वो सिर्फ मेरे साथ बैठे, लेकिन मैं सबके साथ बैठूंगी। और यही बातें पारस को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही है, इसलिए पारस शहनाज को ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर रहा है। लेकिन दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह क्वीन के टास्क में पारस ने माहिरा को बुलाया और जिस तरह उन तीनों ने मिलकर ड्रामा किया, ये सब देख के मुझे ऐसा लग रहा है कि यार इन तीनों का कुछ ना कुछ तो प्लानिंग है, क्योंकि बिग बॉस के घर में एक बार आप कुछ अलग करोगे, दो बार कुछ अलग करोगे तो पकड़े नहीं जाओगे, लेकिन वही बातें अगर रिपीट होती रही तो और ऑडियंस भी आपको पकड़ लेगी। क्योंकि हमने ये देखा है कि शहनाज, पारस और माहिरा बिना बात का बतंगड़ बना लेते हैं और जिस बात में कोई दम नहीं होता उस इशू को भी बड़ा करने की कोशिश करते हैं। अगर आपने देखा होगा कि पारस की गर्लफ्रेंड बाहर भी कुछ बोल रहे हैं, बाहर की गर्लफ्रेंड घर के अंदर जाते हैं उसने शहनाज के साथ कुछ अटैचमेंट कर दिया है, माहिरी के साथ भी उसका कुछ अलग अटैचमेंट है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये जानबूझकर कनेक्शन बनाए जा रहे हैं, क्योंकि बिग बॉस के मेकर्स को ऐसा लगे कि यार पारस, शहनाज और माहिरा कुछ अलग टीआरपी दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों, मुझे इन तीनों की बातें बिल्कुल पसंद नहीं आई है। और हमने जिस तरह से घर में देखा है कि जेन्युइन कंटेंट है वो घर में सिर्फ सिद्धार्थ शुक्ला ही दे रहा है, बाकी सभी बिना बात का बतंगड़ बना रहे हैं। दोस्तों के बाद उसके बाद हमने देखा कि जिस तरह सिद्धार्थ और रश्मि का झगड़ा हुआ था उसके बारे में आरती सिद्धार्थ को ज्ञान दे रही है। आरती सिद्धार्थ को ये कह रही है कि तुम्हें इस तरह से झगड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि तुम बहुत ही अच्छे इंसान हो, अगर तुम ऐसे झगड़ोगे तो तुम बाहर बहुत गलत दिखोगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि आरती अपना दोस्त होने का फर्ज निभा रही है। कहीं ना कहीं सिद्धार्थ को भी अपने एग्रेशन कम करने चाहिए, क्योंकि औरत के सामने कोई मर्द चिल्लाता है तो औरत गलत नहीं दिखती है, मर्द ही गलत दिखता है। और उसी बात का शायद रश्मि एडवांटेज ले सकती है। लेकिन दोस्तों, मैंने पिछले रिव्यू में भी आपको कहा था कि बिग बॉस के घर में जिस तरह रश्मि और सिद्धार्थ झगड़ रहे हैं, क्योंकि सलमान खान ने कहा था कि घर की बहुएं पिकनिक मनाने आई है, यहाँ पे कुछ अच्छा काम नहीं कर रही है, इसीलिए सिद्धार्थ रश्मि को सपोर्ट कर रहे हैं और रश्मि को आगे ले जाने के लिए सिद्धार्थ और रश्मि में झगड़ा हो रहा है। मैं अभी भी यही बात कहता हूँ कि अगर उन दोनों के बीच झगड़ा होता है तो वो लंबा जाना चाहिए। अगर ये झगड़ा लंबा नहीं जाता है, सलमान खान इस सैटरडे को आके ये कहते हैं कि यार रश्मि तुम बहुत अच्छे खेली, सिद्धार्थ तुम बहुत अच्छे खेले, तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि उन दोनों के बीच का झगड़ा है वो खत्म भी हो सकता है, लेकिन अगर वो झगड़ा खत्म नहीं होगा तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं गलत साबित हो सकता हूँ। दोस्तों उसके बाद हमने बीच में देखा कि वहां पे माहिरा और सना का झगड़ा हो रहा था। उस बीच माहिरा को पारस साथ लेके गया और वहां पे जाके उसको समझा रहा है कि तुम अभी झगड़ो मत, मैं उसको समझा दूंगा। यानी कि पारस कहीं ना कहीं खुद को बड़ा करने के लिए उन दोनों को यूज कर रहा है, मुझे ऐसा लगता है। मुझे ये भी लगता है दोस्तों कि ये तीनों घर वालों को गुमराह कर रहे हैं। अगर पारस उन दोनों को यूज कर रहा है तो आज के जो रिपोर्ट कार्ड आएगा लड़कों का, उस लड़कों के रिपोर्ट कार्ड में सारी लड़कियां पारस को नॉमिनेट कर सकती है, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं। दोस्तों उसके बाद सिद्धार्थ शुक्ला ने वो चाबी ले लिया और सना को बुलाया। ऑब्वियसली पता था कि सना माहिरा के ऊपर इतना गुस्सा है कि वो जाके माहिरा का ही तोड़ेगी। तो जैसे ही सना ने माहिरा का मटका पानी में फेंका तो वहां पे पारस भी कूद गया। ये सब ड्रामा देख के ना दोस्तों मैं सीरियसली पक गया हूं, क्योंकि बिग बॉस के घर में कंटेंट देने के लिए दो तीन बंदे हैं। ये जो कंटेंट दे रहे हैं पारस, सना और माहिरा, ये बहुत डुप्लीकेट कंटेंट है ऐसा लग रहा है। पारस इतना अगर शहनाज से प्यार करता है तो वो बिना मतलब के स्विमिंग पूल में कूदा। ये बात देख के मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि पारस लड़कियों को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा है और वो पक्का गेमर है। दोस्तों उसके बाद आरती को बुलाया आसिम ने और आरती ने कोइना को नॉमिनेट कर दिया। जहां दोस्तों जब आरती को बुलाया भी नहीं गया था तभी आरती ये बोल रही थी कि मैं कोइना को ही नॉमिनेट कर दूंगी, क्योंकि कोइना जो है वो कोइना अलग अलग बातें करती है। यानी कि आरती का ये कहना था कि यार अबे झगड़ती है और दो चार घंटे में उस जिसके साथ झगड़ा है उसके साथ उसकी सुलह भी बन जाती है, ये कैसे हो सकता है? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कोइना सिर्फ फुटेज के लिए ये सब चीजें कर रही है और ये बातें मुझे पसंद नहीं आ रही है, इसलिए मैं कोइना को यहाँ पे नॉमिनेट करूंगी। लेकिन दोस्तों आरती का जो ये रीजन है मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। जहां दोस्तों देखो अगर कोइना का किसी के साथ झगड़ा भी होता है वहां पे कोइना जाके बोल सकते हैं, बीच में जाके बोल सकते हैं, उसके बाद उसकी सुलह भी हो सकती है, क्योंकि उन दोनों के पर्सनल बीच का मैटर है। आरती को ये बात इसमें बुरी लगने की जरूरत नहीं थी, लेकिन कहीं ना कहीं दो चार दिन से आरती दिख ही नहीं रही है तो आरती को कोई ना कोई इशू करना था, इसलिए उसने कोइना मित्रा को चुन लिया। और कोइना दिमाग की कितनी ढीली है आप सबको पता है, क्योंकि उसको थोड़ी बातों का बहुत गुस्सा आता है। जिस तरह आसिम ने उसको नॉमिनेट किया उस बात का भी गुस्सा आ गया। जिस तरह सिद्धार्थ डे ने घर के दूसरी लेडीज लोगों से बात की उसका भी उसको गुस्सा आ गया। जिस तरह सिद्धार्थ शुक्ला और रश्मि का झगड़ा हो गया उस बात का भी कोई ना को गुस्सा आ गया। दोस्तों कहीं ना कहीं मुझे ये बात लग रही है कि उसकी सुलह भी हो जाती है, लेकिन वो बिना मतलब का झगड़ा अपने ऊपर लेते हैं, ये बात मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। यानी कि घर में जब वो बैठे तो उसको लगता है कि मैं घर की सच में क्वीन हूँ, क्योंकि हर बात को लेके वहाँ पे कोयना बीच में टांग आ रही थी। जैसे कि आप यही देख लो ना, सिद्धार्थ शुक्ला और रश्मि का झगड़ा चल रहा था, वहाँ पे जाके वो बीच में बोली। सिद्धार्थ डे और रश्मि का झगड़ा चल रहा था, वहाँ पे भी जाके बीच में बोली। और उसका कहीं ना कहीं अपना खुद का एक मत होता है, उस मत को लेके वो बहुत ही स्ट्रांग रहती है। मुझे ऐसा लगता है कि कोयना को दूसरे के झगड़े के बीच में नहीं पड़ना चाहिए है। अगर घर में बहुत बड़ा झगड़ा होता है, लोग एक दूसरे को पीट रहे, मार रहे, उस समय तुम बीच में जाओ, लेकिन छोटी छोटी बातों में आप एक दूसरे के बीच में अगर जाते हो तो आप ही गलत दिखोगे और कहीं ना कहीं आप ऐसे करते हुए लोगों को पसंद नहीं आएगी जो घर के अंदर है। और अगर आप ऐसे ही करने लगोगे तो शायद घर के सारे लोग आपको कॉर्नर कर देंगे। मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है आरती का रीजन भले ही सही ना हो, लेकिन कोयना की भी गलतियाँ है। और जब आरती ने कोयना का मटका डाल दिया तो वहाँ पे कोयना को फिर गुस्सा आ गया और कोयना ने बोल दी भीख मांगने वाली बात कि मैं नॉमिनेशन के लिए किसी को भीख नहीं मांगती हूँ कि मुझे बचाओ मुझे बचाओ। यानी कि कोयना ने साफ साफ आरती को टारगेट किया कि यार तुमने सिद्धार्थ शुक्ला को भीख मांगी थी इसलिए सिद्धार्थ ने तुमको बचाया। और मुझे लगता है यार ये बात भी कोयना ने यहाँ पे गेम की तरह लेनी चाहिए थी, क्योंकि किसी ना किसी का तो मटका टूटने वाला था और एक ही क्वीन बनने वाली थी। लेकिन मैंने देखा है घर में जितने भी कंटेस्टेंट हैं ये सब लोग एक दूसरे को जानबूझ के टारगेट कर रहे हैं। अगर कोई किसी को नॉमिनेट करता है तो ये सब स्पोर्टिंगली नहीं लिया जाता, वहाँ पे जाके लोग एक दूसरे के साथ झगड़ रहे हैं और कहीं ना कहीं फुटेज कमाने की बात है। अभी बिग बॉस के 12 सीजन हो गए यार, सबको सब पता रहता है, सबने शो देखा होता है कि भाई कहाँ पे चिल्लाना है, कहाँ पे चुप बैठना है, ये सब कंटेस्टेंट को पता है। लेकिन आप अलग कुछ नहीं करोगे तो मुझे खासकर ऐसा लगता है कि शो की जान चली जाएगी और ऑडियंस उसे देखना बंद कर लेगी। जिस तरह सिद्धार्थ शुक्ला खेल रहे हो मुझे देखकर बहुत पसंद आ रहा है। बाकी कंटेस्टेंट के बारे में मैं कुछ नहीं कहूंगा यार, यहाँ पे सना, पारस और ये माहिरा तो बोर ही कर रही है। दोस्तों उसके बाद सिद्धार्थ डे ने सबको चौंका दिया। सिद्धार्थ डे ने यहाँ पे शेफाली को, हमें सबको लगता था कि वो शेफाली को वहां पे बुलाएंगे, लेकिन उन्होंने शेफाली को नहीं बुलाया और उन्होंने सीधा बुलाया रश्मि को। कहीं ना कहीं शेफाली ने ये बात समझ ली कि उसका ये कहना था कि यार वो मुझे बुरा नहीं करने के लिए, मुझे बुरा नहीं दिखाने के लिए उसने मुझे अंदर नहीं बुलाया और रश्मि ने रश्मि को अंदर बुलाया। जहां दोस्तों रश्मि ने अपने दिल की बात जो कह दी कि यहाँ पे आरती बहुत ड्रामा कर रही है और बाद में ये बोलते कि यार मुझे ऐसा कुछ नहीं कहना है, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि उसके और मेरे बीच की दूरियां बढ़ रही है, कनेक्शन नहीं बढ़ रहा है, मैं इसलिए आरती का ये जो है मटका तोड़ रही हूँ। यानी कि दोस्तों हम सबको पता है कि रश्मि को आरती की ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई कि उसने कोयना का मटका गिरा दिया और यही बात को लेके रश्मि थोड़ी आरती से इनसिक्योर हो गई और आरती का मटका गिरा दिया। कहीं ना कहीं सिद्धार्थ शुक्ला को यहाँ पे आरती को क्वीन बनाना था, लेकिन आरती नहीं बनी तो अभी उसका टारगेट डेबोलिना था, इसलिए लड़कों ने तय करके यहाँ पे डेबोलिना को अंदर बुलाया अबू मलिक ने, और डेबोलिना को बुला के वो डेबोलिना ने तो दलजीत का मटका डालने वाला था, और डेबोलिना ने जब मटका डाला तो मुझे ऐसा लगता है कि दलजीत घर में सबसे सुलझी हुई कंटेस्टेंट है। उसने ये सब चीजें स्पोर्टिंगली ली और स्पोर्टिंगली लेने के बाद उसने ये मान भी लिया कि यार मेरा तो अभी मटका गिरना ही था, और डेबोलिना घर की क्वीन बनी। यानी कि पिछले हफ्ते जिस तरह डेबोलिना घर की क्वीन बनते बनती रह गई थी, लेकिन इस बार घर वालों के पूरे सपोर्ट के साथ घर की एक क्वीन बनी, घर की पहली क्वीन बनी, वो थी डेबोलिना। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह थी कि जिस खाने को लेके झगड़ा हो रहा था वो खाने की ड्यूटी अब वो चेंज कर सकते हैं, क्योंकि उसको एक हफ्ते तक कोई काम करने की जरूरत है ही नहीं। दोस्तों यही था पूरा एपिसोड। अपने एपिसोड में ये सब देखा। सबसे बड़े ड्रामे वाली बात ये थी कि यार पारस, सना और माहिरा, कहीं ना कहीं उनका जो नाटक चल रहा है वो नाटक मुझे भी बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है, और मुझे ऐसा लगता है कि पारस अभी जल्दी ही एक्सपोज होने वाला है, और जिस तरह वो लड़कियों को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा है, एक दिन ऐसा आएगा दोस्तों कि सारी लड़कियां पारस को नॉमिनेट करेगी और पारस देखता ही देखता रह जाएगा। लेकिन पारस ऐसा कंटेस्टेंट है दोस्तों, वो जल्दी घर से बाहर नहीं जाने वाला है। शायद वो, वो चौथे हफ्ते का फिनाले भी क्रॉस करे और हमें आगे भी इस शो में दिखता हुआ दिखे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बाकी सब कंटेस्टेंट का हमने जब बात कर ही रहे तो अभी भी ऐसे बहुत सारे कंटेस्टेंट जैसे कि आसिम है, अबू मलिक है, दलजीत है, वहां पे डेबोलिना को अभी क्वीन बनाए, लेकिन डेबोलिना भी है। इन सारे कंटेस्टेंट को अभी भी दिखना पड़ेगा, नहीं तो उनका फिनाले का टारगेट बहुत ही बड़ा, फिनाले में जाने के लिए बहुत ही बड़ा रोड़ा साबित हो सकता है दोस्तों, क्योंकि वो अभी अच्छी तरह से दिख ही नहीं रहे हैं। आरती भी नहीं दिख रही थी, लेकिन आरती ने कल एक इशू किया। मेरा मतलब ये नहीं कि आप इशू करके देखो, लेकिन आपको कुछ ना कुछ तो अलग करना पड़ेगा यार दिखने के लिए। अगर आपने कुछ अच्छा नहीं किया तो यहाँ पे आपको अपने बैग पैक करनी होगी और घर से बाहर जाना पड़ेगा। दोस्तों जिस तरह घर के अंदर कंट्रोवर्सी होनी चाहिए उस तरह बिग बॉस को तो फुटेज नहीं मिल रहा है, लेकिन घर के बाहर एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी हो रही है और उसका एक वीडियो मैं आपके लिए बनाऊंगा जल्दी ही। दोस्तों आपको ये कल का एपिसोड कैसे लगा आप जरूर बताएं मुझे नीचे कमेंट में। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह से वीडियो लाता रहता हूँ। फिलहाल इतना ही। भारत माता की जय।